मैं ये भी चुनोती देता हूँ, जिसका मैं साथ छोड़ता हूँ, उसका कहीं अता-पता नहीं रहता है। हमारी बहनजी जिन्दा, इसका जिन्दा मिशाल है। जब तक साथ था, बार-बार मुख्य मंत्री बनती थी। बयान दिया था। आइए जानते हैं उन्होंने क्या कहा था। मानवर कांशी राम जी का नारा बदल दिया था। इस बयान पर बस्पा प्रमुक मायावती जी ने भी अपने जनम दिन के मौके पर पत्रकारोद्वारा पुछे गए सवाल पर स्वामि प्रसाद मौर्य के बयान का मूतोर जवाब दिया है। और कहा है कि... आप इतहास उठा कर देख लो उसका राजनितिक। बहुत सी पार्टियों मेरा जनता दल में रहा, लोग दल में रहा। किसी भी पार्टी में वो चुनाव नहीं दी था। जब वो B.S.P. में आया तो पहली बार उसकी किस्मत खुली और वो M.L.A. बना। तो यह जो हवा हवाई बाते हैं तो वो बेकार हैं तो इसलिए जो मैं आपको बताना चाहा रही हूँ कि यह जरूर जिस भी पार्टी में जाता अभी जैसे B.J.P. वाले उसको ढोके चलते रहे 5 साल तर उसको समझाते रहे हमें सर्व समाज को लेके चलना हैं तो लेकिन वो नहीं माना तो अब आप तो देखो उसकी लेंग्विज आप लोगों को मालूं है उनकी लेंग्विज किस किसम की है जबकि आप लोगों को जब हम अम्मेदगर वात की बात करते हैं तो बाबा साथ डॉक्टर अम्मेदगर की जो सोच है उसको समझना चाहिए बाबा साथ डॉक्टर अम्मेदगर किसी भी जाती और धरम के खिलाफ नहीं थे वो जातिवादी व्यवस्ता के खिलाब थे इस देश में जो गैर बरापनी वाले समाजिक व्यवस्ता बनी है उसको बदलकर वो संता मूलक समाज व्यवस्ता बनाना चाहते थे और इस व्यवस्ता को बनाने के लिए किनको सामने आना होगा जो इस विवस्ता के शिकार है उनको अपर कास्ट को भी साथ में लेकर जब सर्व समाज में भाई चारा पैदा हो जाएगा तो तभी तो समता मूलक समाज बनेगा तो बाबा साथ डॉक्टर अंबेदगर की ये इच्छा थी कि जो इस देश में गैर बराबरी वाली समाज ब्यवस्ता बनी है उसको बदलकर समता मूलक समाज ब्यवस्ता बने जिसमें सब लोग बराबर हो जैसा कि गौर तलब है कि स्वामी प्रसाद मौरिय ये बहुजन समाज पार्टी की सरकार में कैबिनेट मंत्री रह चुके है लेकिन बसपा की सरकार जाते ही वह भाजपा में चले गए थे एवं योगी आदित्तेनात इनके सरकार में वे कैबिनेट मंत्री रहे है और अब अखिलेश यादव के पार्टी में चले गए है जिसके चलते मायावती जी ने उन्हें दलबदलू नेता कहकर उन पे विश्वास नहीं किया जा सकता ऐसा बयान दिया है इस तंदर में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताए बने रहे दर्थिंग पर तब तक के ल बाना ना भुली